हेलो जय हिंद साथियों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। साथियों, यहाँ पर जितने भी छात्र बिहार आईटीआई में एडमिशन ले रहे हैं, अपना document verification करवा रहे हैं, तो फाइनली आप लोग एक document ले रहे हैं कि नहीं ले रहे हैं। अगर नहीं ले रहे हैं तो आपको आगे चल के प्रॉब्लम होगी, अगर ले रहे हैं तो ठीक है, ठीक है। तो आपको कौन सी डॉक्यूमेंट्स लेना है और जो भी स्टूडेंट अपना document verification करवाने जाएंगे तो प्लीज़ आप लोग ये डॉक्यूमेंट्स लेकर ही आइएगा, ठीक है। और क्या क्या आपको document मिल रहा है वो मैं आपको बताऊंगा। और साथ में यहाँ पर जो भी स्टूडेंट के पास एसएलसी नहीं है, टीसी नहीं है या कैरेक्टर सर्टिफिकेट नहीं है, आवासीय या फिर निवास या फिर जाति सर्टिफिकेट्स आपके पास नहीं है, तब आपको क्या करना है, ठीक है। क्योंकि फाइनली आप लोगों के लिए यहाँ पर समाधान आ चुका है। आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो आप लोग document verification करवाने जाएंगे या नहीं जाएंगे वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो पूरी ए टू जेड जानकारी आपको मिलने वाली है। और जिन भी छात्रों का फर्स्ट राउंड में नाम नहीं आया है तो उनका सेकेंड राउंड में कब तक आएगा नाम वो मैं आपको बताऊंगा। तो फाइनली आपको वीडियो कंप्लीट एंड तक वॉच करना, तभी आपको मालूम हो पाएगा। Then आप चैनल पर नए हैं, मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए, क्योंकि आपको डेली अपडेट्स मिलती है सबसे पहले। और यह आईटीआई का एकमात्र ऐसा चैनल है जिससे लगभग हज़ारों छात्र हर साल अपना गवर्नमेंटेड आईटीआई में अच्छे ट्रेड से एडमिशन करवा पाते हैं। और यह चैनल ही आप लोगों का हेल्प करता है सबसे अधिकतर, तो आज ही चैनल से जुड़ जाइए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जितने भी छात्र का पहले मैं आपको बता दूं कि जो भी स्टूडेंट अपना document verification करवा रहे हैं तो आप लोगों को एक ऐसा स्लिप आपको मिल रहा होगा। तो जो भी स्टूडेंट ले लिए हैं तो फाइनली उनको यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन अगर जो स्टूडेंट नहीं लिए हैं तो उनको प्रॉब्लम होगी, क्योंकि यह स्लिप आपको मिलता है document verification के समय और यह जाकर के आपको आईटीआई संस्थान में आपको जमा करना होता है। तो देखिए आप लोगों का फाइनली जो भी स्टूडेंट यहाँ पर अपग्रेड किए रहेंगे तो उनका यहाँ पर अपग्रेड लिखा रहेगा और उनको सेकेंड राउंड का जब उनका अलॉटमेंट जारी किया जाएगा ट्रेड चेंज करके, तो फाइनली उनको वह स्लिप ले करके उनको सेकेंड राउंड document verification के लिए जाना होता है। तो फाइनली यह आपका document जो है यह सेकेंड राउंड जो भी स्टूडेंट ट्रेड चेंज करने के लिए किए हैं उनके लिए है। अब यहाँ पर जो भी छात्र अपना फ्रीज किए हैं, जिन्होंने अपना एडमिशन ले लिया फाइनली, तो उनको भी एक स्लिप मिल रहा है, ठीक है। तो वो स्लिप आपको अपने आईटीआई कॉलेज में लाकर के जमा करना है और आपको की क्लास जो है वो सितंबर में स्टार्ट की जाएगी। और आप लोग जो स्लिप मिला हुआ है उस स्लिप में फाइनली आपका डिटेल्स दिया गया है कि आपकी क्लासेस कब से स्टार्ट होंगी, ठीक है, और आपको आईटीआई कॉलेज में कब जाना है, सब आपको बताया गया उसमें। तो फाइनली आप लोग अपना स्लिप जब document verification करवाने जा रहे हैं तो आप लोग ले लीजिएगा। और जो स्टूडेंट document verification करवाने जाएंगे तो प्लीज़ आप लोग अपना स्लिप ले लीजिएगा, क्योंकि यह बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। अब यहाँ पर बात करते हैं फ्रेंड्स कि आप लोगों का अगर डॉक्यूमेंट्स आपके पास नहीं है, अगर डॉक्यूमेंट्स आपके पास नहीं है तब आपको क्या करना है, देखिए जैसे मान लीजिए आपके पास एसएलसी नहीं है या टीसी नहीं है या सीएलसी नहीं है या फिर टीसी नहीं है या फिर करेक्टर सर्टिफिकेट ही नहीं है, तो आपको क्या करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं है, कोई एक डॉक्यूमेंट्स नहीं है, तो आप लोग अपना document verification करवाने जाइए, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर बस आपका प्रेजेंटिंग अनिवार्य है और वहाँ पर आपका प्रेजेंटिंग हो गया तो समझिए आपका एडमिशन हो गया। और जो जो आपका डॉक्यूमेंट्स लग रहा है उसमें मैं ऑलरेडी वीडियो बना दिया हूँ, तो आप लोग कोई ना कोई डॉक्यूमेंट्स ज़रूर अपना लेकर जाइए ताकि आपका प्रूफ हो जाए कि आप ही हैं और आप ही एडमिशन ले रहे हैं। और जाके वहाँ पर अपना फ़ीस जमा कर दीजिएगा जो कि नौ सौ अस्सी रुपये है, तो फाइनली आपका एडमिशन हो जाएगा। और 24 अगस्त आपका लास्ट डेट है, इसके बाद हो सकता है आपका डेट बढ़े या ना बढ़े, लेकिन आप लोग 24 अगस्त तक अपना जो document verification एडमिशन है आप लोग ले लीजिए। तो देखिए आपके पास अगर डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो आपको ये ऐसा एक एप्लीकेशन लिखना है, सेवा में श्रीमान प्राचार्य महोदय, आपके आईटीआई का नाम जो भी हो, इसके बाद विषय सीएलसी, एसएलसी या फिर कैरेक्टर सर्टिफिकेट जमा करने के संबंध में। इसके बाद महोदय सविनय निवेदन है कि मैं आपके कॉलेज में document verification के लिए आया हूँ, मेरे पास सीएलसी नहीं है या एसएलसी नहीं है या फिर कैरेक्टर सर्टिफिकेट नहीं है या कोई अदर डॉक्यूमेंट्स आपका नहीं है, तब वो आपको लिख देना प्रॉब्लम, ठीक है। इसके बाद लेकिन मैंने अपने कॉलेज में जो भी डॉक्यूमेंट्स आप बनवाने के लिए आवेदन किए हैं उसका यहाँ पर लिख दीजिएगा, आवेदन दे दिया है, मैं सात दिनों के अंदर या फिर आप आपका जितने समय में आपका बन के मिल रहा है तो सात दिनों के अंदर या फिर पंद्रह दिनों के अंदर आपको जो आपका डॉक्यूमेंट्स है वो जमा कर दूंगा। इसके बाद अतः श्रीमान से नम्र निवेदन है कि मेरा document verification अभी कर लिया जाए, जिसके लिए मैं आपका सदा आभारी रहूँगा। इसके बाद आपका आज्ञाकारी छात्र, आपका नाम लिखना है जो कि पूरा नाम, इसके बाद ITICAT का रोल नंबर और document verification का डेट आपको फाइनली लिख देना है। तो फाइनली यह आपका लिखना है और इसके बाद आप लोगों का document verification कंप्लीट हो जाएगा और आपका एडमिशन हो जाएगा, ठीक है, कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगा। अब बात करते हैं आप जिन भी छात्रों का फर्स्ट राउंड में नाम नहीं आया है तो उनको क्या करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों को सेकंड राउंड का इंतजार करना है, जो कि फाइनली देखिए second round provisional seat allotment letter आप लोगों का आएगा 28 अगस्त को, ठीक है। तो 28 अगस्त को आप लोग अपना इंतजार करिए, 28 अगस्त जैसे ही आता है वैसे ही आपको प्रॉपर वीडियो मिल जाएगी, कैसे आपको चेक करना है, कैसे एडमिशन लेना है, सभी जानकारी आपको बताई जाएगी। तो 28 तारीख का आप लोग इंतजार करिए और हो सकता है इसमें डेट में आपका परिवर्तन किया जाए, तो जैसे ही आपका अगर परिवर्तन भी होता है तो ऐसा आपको प्रॉपर वीडियो मिल जाएगी कि आपका डेट चेंज कर दिया गया है और आपका अब इस तारीख को आएगा। तो देखिए आप लोगों के लिए यहाँ पर आईटीआई फैमिली ग्रुप मैंने बनाया हूँ, जो कि टेलीग्राम ग्रुप है। तो आप लोग अभी तक ज्वाइन नहीं हुए हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। फाइनली आप लोग अभी ज्वाइन हो जाइए। लगभग यहाँ पर देखिए चौदह सौ प्लस प्लस मेंबर यहाँ पर शामिल हो चुके हैं और ये आईटीआई एडमिशन वाले ही छात्र जुड़े हुए हैं, जिससे आईटीआई छात्रों को काफ़ी फ़ायदा होता है। तो प्लीज़ आप लोग जुड़ जाइए। जो भी अपडेट, जो भी नोटिस आती है आपको सबसे पहले ग्रुप में भेज दी जाती है, जिससे आईटीआई छात्रों को काफ़ी हेल्प मिलता है। तब तक के लिए मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।